और मैं हूँ आपके साथ दुर्गेश पांडे बात करेंगे इस वक्ति बड़ी खबर पलवल सार ये साइबर थाना पुलिस की बड़ी कारवाई फार्जी बद सर्टिफिकेट बनाने वालों का भंडा फोड साथ सो फार्जी प्रमायपत्र किये जा चुके हैं जारी हरियाना बिहार समेत दूसरे राजियों में फैला कारोबार इस वक्त की बड़ी और एहम खबर माथ तक महुचा रहे हैं पलवल से जहां पर फार्जी बद सर्टिफिकेट बनाने वाले गिरोग के सदर्सियों को पुलिस ने गिरफतार किया है साइबर थाना पुलिस की बड़ी कारोई फार्जी बद सर्टिफिकेट बनाने वाले गिरोग का बंडा फोर्ड साथ सो फार्जी परमारपत्र किये जा चुके हैं जारी गिरोग की महिला आरोपी को तिया गिरफतार पलवल से इस वक्त की बड़ी खबर माप तक पहुचा रहे हैं साइबर थाना पुलिस की बड़ी कारोई फार्जी बड़ सर्टिफिकेट बनाने वाले गिरोग का बंडा फोर्ड साथ सो फार्जी परमारपत्र किये जा चुके हैं जारी गिरोह की महिला आरोपी इसको किया गिरफतार साइबर थाना पुलिस की बड़ी कारोई पलवल से इस वक्त की बड़ी खबर माप तक महुचा रहे हैं तस्वीर आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं जिसमें पलवल की साइबर धाना पुलिश ने ये कारवाई किये और फर्जी बर्थ सर्टिफिकेट बनाने वाले गिरोह का भंडा फोर किया है साथ और फर्जी प्रमारपत्र अभी तक जारी किये जा चुके हैं और इसी सिल्सिले में पुलिश ने महिला आरोपी को गिराफ्तार किया है आज अजोग को पनिशते once ने मलs को सब्सक्राइब रिचति और में और ऋन्लाइन करवा ने म इसको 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 प्रवीन क्या कुछ आम जानकारी के साथ प्रवीड आहुचा हमारे संवादाता पलवल समारे साथ जुर चुके हैं जी प्रवीन क्या कुछ हैं जानकारी एक खबर को लेकर आपके पास कहां तक पहुंचे अभी पुलिस की कारवाई जी मैं बता दिने चाहता हूँ कि पलवल के साइबर क्राम ब्रांच ने बहुत बड़ा खुदासा की है कि पिछले काफी लंबे समय से जो यह इस पर मामलत चलना आथा जिसको लेकर पुलिसे सबलता प्राप करी है और बताया जारा कि यह बहुत लंबे समय से चलना था रोग जनम और मित्यों के प्रमाण पत्र बनाए गए हैं जिसमें एक शिकायत के अधार पर डंक्र लियाकत अली की शिकायत के अधार पर यह कारवे की गया है और साइबर थाना की ओर से जब फुलासा किया तो उसमें बताएगे कि सपना नाम की एक महिला जो कि जब कोविट के सम करेले बनते और यह महिला और अन्य ग्रमचारी मिलकर इस तरह के मामले में लिप पाएगे हैं जिसकी जाच काफी लंबे समयखे चल रही थी लेकिन जब जाच में काफी पड़ताल करने के बाद पाए गए कि एक महिला इस मामले में उसका मामला आ रहा है और महिला इस में मामले में लिपता है तो उसका खुलासा जब आज किये गए तो बताएगे कि अब तक इतने लंबे समय के अंतरान में लगबख साथ सो जनम और मित्व पर्मान पत्रों का जो अवेद रूप से बनाए गए जिनका कोई मामला में नी था जो सचाई रूप से सत्यापिर भी नी थे जब खुलासा हुआ डक्टर लियागा तली के उसकी शिकायत के अधार पर तो बताएगा कि उसका जो पासवर्ड था वो किसी तरह से हैक कर लिय करता है कि 700 मामले इस तरह के इसमें पाए गए हैं जी प्रमीड पूरे यह जो काम है यह महिला अकेली करती थी या इसके साथ और भी लोग जूड़े हुए है कि शुरवाती जाच में यह बताएगा कि अभी महिला से जाच जो है चल रही है उसे पुष्टा चल रही है और और भी मामले खुलने के खुलासा के अंदाजा लगा जा रही है कि और भी इसमें मामले शामिल हो सकते हैं और भी लोग इसमें आज तकते हैं लेकिन उसके लिए अभी पुलिस का कहना है कि अभी जो है उसके लिए पहरी चल रही है जैसी खुलासा होगा उसका भी बहुत पुला सा किया जाएगा जी प्रवेड ये ये महिला जो पकड़ी गई है ये कहां की रहने वाली है ये पिनंगवाज छेतर की रहने वाली जो कि पिनंगवाज जो कि महवाज जिले में आता है ये वहीं की रहने वाली है पुलीस है जब इसको अरेस्ट किया तो अरेस्ट करने के बाद आदारत में पेश कर दिया और पेश करने के बाद इसको सीधा जेल भेज दिया गया है और उसके रिमांट पे भी लेने की कोशिश की जा रही है ताकि और भी इसके साथ कितने लोग मिले में हैं इसके गिरोव म मिली है पलवल साइबर थाना पुलिस को और जहां पर पुलिस ने फरजी बसर्टिफिकेट बनाने वाले गिरोग का भंडा फोर्ड किया है और गिरोग की एक महिला को गिरफतार किया है वहीं हर्याना में निवेश बढ़ाने के लिए दुबई में इन्वेश्ट हर्याना कारिकरम का आउजयान हुआ कारिकरम में मुख्यमंतरी मनुहरलाल ने निवेश्कों से बाचीत की उन्होंने कहा कि हर्याना निवेश्क के लिए सबसे उत्तम प्रदेश है YCM निवेश्कों को हर्याना में आने के लिए आमंत्रित किया और कई उद्ध्योपतियों से अलग अलग शेत्रों में निवेश्क करने को कहा प्रदेश के मुक्यमंत्री मनुहलाल दुबई के दौडे पर हैं जहां वो इन्वेश्क हर्याना स्रुवित में शामिल हुए अबुधावी में एल्डर हेड़वाटर में भी C.M. ने कई मुलाकाते की इस दौरान मुक्यमंत्री मनुहलाल के साथ प्रदेश के उप मुक्यमंत्री दुशंत चौटाला भी मौजूद रहे इस और आंच ये मनुहलाल ने निवेश्कों से बात की और उन्हें हर्याना में निवेश्क करने के लिए आमंजित किया आज़ेस्ट तो इन्वाइट ने पर्पस इन हर्याना निवेश्क करने के लिए विए उस नात ने से मैं आपको सुब को नुटर देता हूं या पाई यह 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 यहां के बाले में हम सब जानते हैं एक अश्यक्त तक है हर्याना इस लेंड़ गीता हर्याना इस लेंड़ कर्मा बगवान कुष्ण ने एक ऐसी दिकत प्रस्ती युद्ध युद्ध में भी जीवन का सार और अर्जुन को दिया अर्जुन के माधम से वास्त में साही दिनिया पाई आज जाना के लब लोग देखते कि कैसा यह यह दिनिवेशों को संबोद्य करते मुख्यमंत्री उन्हें प्रदेश में इन्वेश्टर कुमिलने वाली स्विधाओं के बारे में बताया साहथ ही बतायाकि हर्याना में मेन ब मैस करने वालों को सरकार्तियोंधे मिलती है CM ने कहा कि हर्याना निवेश के लिए सबसे उत्तरम प्रदेश है हर्याना कर्मगुमी है आप हर्याना आए हर्याना में 24 घंटे बिदली रहती है हर्याना में निवेश्कों को कोई समस्या नहीं होगी सब्सक्राइब कि आपको है और यार्यां में नेन्यारों में कि इस सब्सक्राइब आपको रहाना नेजिए आपको अपर आपको में आपके ट्रस्प्रें सेटे पांडे लियुक नहीं है कि अब यहांने ग्लोबल सिटी का कलेट कर इसका से अस्तस को बुराया था वहां में इसका की है कि कोई भी जो इन्वेस्टर होस्ट को चिंटारी लिए होती है कि रुभाण आने के बाद पतारी आपको मैं शुरू सुगा को कुप तक होगी उस कॉंपलीशन में गौवर्में कि इतने जितने भी शिस्टम से उबादा बंते हैं उन्सवक के लिए हम इसमें इसमें जिस्टारी वह सिटारी और सब पर्दार की पैसिलिट्स सब एससे कंई सी कुप बढ़नाएं उद्योग पतियों को हर्याना में इंहेश्ट्मेंट का आमतरंग देते वेस्टिया मनु इस दोरान सीम ने प्रदेश के ग्रुग्राह में बनने वाले ग्लोबल सिटी और देश की पहली स्किल युनिवर्स्टी का भी जिक्र किया इस दोरान सीम ने हर्याना के युवाओ को दुबई में प्लेस्मेंट से नौपदी की विवात की कर्म्रोद्ट की अप्लिए का हेरे ओ करता है सिटी इस दीने बा tek on का सकता है स्किलिऍग अगरा लकाष से जा है मइन फिल्ट यूनिवर्स्टी पी कि अपनी है मुक्यमंत्री मनवरलाल प्रदेश के विकास और युवाव को रोजगार देने के लिए लेकिन इन सब के बीच देखने वाली बात ये होगी कि मुक्यमंत्री की ये मनोहर कोशिशे कितना काम्याब हो पाती है और हर्याना को कितना निवेश हासिल हो पाता है जोरो रिपोर्ट अब बात करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर कि इस वक्त की बड़ी खबर गुलाचीका से सामने आ रही है गुलाचीका से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है रिश्वत लेते A.S.I. सुखवीर गिरफ़तार आठ हज़ार उपे की रिश्वत लेते गिरहतार रिश्वत लेते एएसाई सुखवीर गिरहतार गुलाचीका से इस वक्त की बड़ी खबरमाब तक पहुचा रहे हैं आठ हज़ार उपे की रिश्वत लेते गिरहतार गुला चीका सेर इस वक्त की बड़ी ख़बरमाग तक पहुचा रहे हैं रिश्वत लेते एसाई सुख्वीर गिरफ्तार आठ हजार उपे की रिश्वत लेते गिरफ्तार कि अज अजो है कि आप में पन्ताई आर्पिया देता ना नो तरह नती नामों दढ़े तिया वक्ति ओड़ीड़ी की फिर मैं अच्छी हार्पिया में कि अध्यार्टिया में फिल्यागें जो ये तुत्वीर सिंग एस्टाइब को आफजार रुबही लेक्टे रिस्वाट के पखड़ा है इसके फादल की खिलाब एक किलोगु किलो पर चेमर करें दो दो तारिक आप तब नाम पर चेमर डालेंगे आप इसको महलियां के दिते ह तो इसने रिक्वेस्ट करें मेरे को नाडलो में आपको प्रेशने के अधिने में अधिने बात दी हूं आपको 8000 पर घेशना है जो ये सहमत हो लेक्ग और ये इसके फास में है ये मारे पास आगया ना पुष्ट्र में मेरे डूकी है ये अपने अपनी तरफास लेके और बुलेटेन फिरहाल वक्त एक ब्रेक का है ब्रेक के बाद खबरे और भी हैं सब कुछ आजमाया और तब मैंने माना कि सिर्फ सची तहली ही है महिलाओं के उन मुश्किल दिनों की हर समस्या जैसे कथिंदर, अन्यमिता, खून की कमी, धकान वा कमजोरी जैसी सबी प्रॉब्लम्स के लिए नमबर वन अशधी, एवम टॉने मेरी जैसा कोई दूसरा जिसकी हर बात में खुल जाएं तब सिंद्रगी में रंग भर दे मेरी जैसे मेरी अपनी पता का पता का चाहें घजब का स्वाद देखें, कौन में अखिलानी है समझाते हैं, प्यार से समझाएं ये तो अपनी जुआ है जुआ एक हो, तो दिल भी एक होने चली विम्मल, बोलो जुआ के सरी ब्रेक के बाद स्वागत है आपको अंबाला में सेंटरल जेल एक बार फिर से सुख्यों माया है बताया जा रहा है कि सेंटरल जेल एक बार फिर से कैदियों को वी आईपी ट्रीटमेंट दे रहा है आपको बता दे कि दो महीने पहले ही जेल अदिफशक का तरादला हुआ था वहीं दो महीने के अंदर जेल से 21 मोबाईल फोन बराम दूले है फिलाहल अंबाला शेहर के थाना बल्देव नगर में पिछले नौ महीने में 62 मोबाईल फोन मिले के मामले दर्ज हो चुके है इस बार का जो हमारा दोजार बाइट से जो डाटा है जिसमें भी हमने वहां से 8 मोबाईल कुछ बैटरी और 6 सिन भी वहां से बरामद किये थे उसमें भी हमने नियुन सार फैर रिश्टर करी और उसमें करवे लाटा है वह एक खबर गुरुग्राम से है जहाँ पुलिस ने विदेशी मूल के एक व्यक्ति को गिरफतार किया जिसके पाफ से 1.5 करोड रुपे का 160 ग्राम हेरोईन बरामद हुई है आपको बता दे कि नाइजीरिया का रहने वाला 28 साल का आरोपी फरनांडो बेंज बिना वीजा के गुरुग्राम में रहा था और नशीले पराथों की सप्लाई करता था पुलिस का मुताबिक आरोपी पिछले 6 माहिनों से दिल्ली और ग्रुग्राम में हेरोईन देशने का काम कर दा था पुलिस ने मामला दर्ज कर आगे की कारवाई शुरू कर दिया टीम ने इंफरमेशन के आदार पर एक विदेशी नागरी जो नाइजीरिया का रहने आदा था उसको काबू किया और उसकी तरासी में एक सो साथ गराम एरोईन बरामद की गी जो नसी लापदार्थ है और इसके संबन में जब उससे कुछ ताच की गई तो अवैद रूप से रखना पाया गया वहीं फरीदबाद में टूटी हुई सड़कों का हाल इसकदर बिगड़ा हुआ है कि वहाँ से आसानी से निकलना नामुम्किन है सड़क गड़ों में तयार है या फिर गड़ों में सड़क है इस बात का अंदाजा आप तस्वीरों को देखकर लगा सकते हैं हजारों लोग इस सड़कों से आए दिन अपने अपने गंतव्य तक अपनी रोजी रोटी कमाने के लिए जाते हैं लेकिन हालात इतने खराब हो चले हैं कि आए दिन यहाँ पर कोई ना कोई जुर घटना भी इन टूटी हुई सड़कों की वज़ा से हो जाती है लोगों का कहना है कि वाहन से निकलना तो दूर की बात लोगों को पैदल निकलने में भी काफी परेशानी का सामना करना पड़ता है तूटी हुई सड़कों की वज़ा से यहाँ पर धूल भी उड़ती रहती है और पॉलूशन भी बढ़ रहा है प्रशासन इन सड़कों में ना तो रोडिया भर रहा है और ना ही दोबारा से इनको बना रहा है जिसके चलते लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है पॉमेंटरस में दिखें रहा है तो घज़ा लगों कि इतनी बूरी हालात हुई पड़ी है बिल्कुछ जज़र हालात हुई पड़ी है अगर दो मिनट के लिए बारिज हो जाती है तो खड़े इतने बर जाते हैं लपाला पानी से यहीं पता लगता है कि पानी जो है रास्ता किदर से निकलेगा किते ने लेता था और हम बाइक पर फिरिंड का हमारा काम है रोज मर्रा का आते जाते रहते हैं तो बड़ी परिशानी होती पड़ी है और मेंटिरेंस इतना आजाता है कि बहुत जाता है वहें गुरुग्राम में CM उरंदस्ता और HSVP EO2 की सन्युक्त टीम ने कारवाई किये बताया जा रहा है कि गुरुग्राम की सरकारी जमीन पर चल रही अवेद पार्किंग को लेकर कारवाई की गई आपको बता दे कि सेक्टर 48 में HSVP की सरकारी जमीन पर काफी समय से अवेद पार्किंग चल रही थी इस दोरान पार्किंग में करीब 100 से जादा गाडिया खड़ी मिली जिसके बाद अवेद पार्किंग में गाडियों की 50 रुपे बाईकों की 20 रुपे की परची काटने के साथ साथ प्रती माह पास भी बनाय जाते थे वहीं मौके से टीम ने बाईक की काटी हुई परचीया और पार्किंग रजिस्टर भी जब्द की है खबर फत्याबाद से है जहांपर हमारी खबर का असर हुआ है आपको बता दे कि फत्याबाद में धान की खरीद शुरू नहीं हुटी जिसको लेकर हमारे चैनल पर मुक्ता से खबर को दिखाया था जिसके बाद मंडी में धान की आवग बढ़ गई और उसके बाद से खरीद भी शुरू हो गई है खरीद शुरू ना हुए मंजदूर भी परेशान थे उन्होन ने कहा कि उन्होंने काम नहीं मिल रहा है जिसको चलते पिछले तीन दिनों से वो खरीद शुरू होने का इंत ना मालार है ना कोई सुनाई होई ना कोई बात हम सारे जितनी लेवर वाले सारे के सारे बेले बैठे हैं कभी खोल देते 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 हैं कोई सुनाई नहीं होई हमारी कुछ भी नहीं हो सनीवार को प्रसासनी कडिकारियों नहीं ये का था भी सोमार सुबे हम दस बजे खरीज शुरू कर देंगे लेकिन जिस साथ से मुझे इनका लगरा है आलात है ये आज क्या कल भी खरीज शुरू नहीं कर पाएंगे क्योंकि ना तो इन्होंने अभी तक मिले लाट की है और ना ही कोई जवाब दे पा रहे है ख़वर जिन्स है जहां रोडवेज बस की अच्चानक से श्टेरिंग फेल हो गई लेकिन ड्राइबर ने अपनी सूजबुच से बस को खेतों में उतारा जिसके चलते यात्रियों की जान बच गई गजल जुलाना से चलकर जैसे ही बस बुरा हेडर गाओं के पास पहुंची तो वहाँ बस की श्टेरिंग फेल हो गई जिससे बस अन्यंत्रित हो गई और सड़क से नीचे उतर गई इस्टेरिंग फेल होने से यात्रियों में हड़कंप मच गई गनीमत रही कि बस में सवार किसी भी यात्री को चोट नहीं लगी बाद में यात्रियों को दूसरी बस में बिठाकर जीन लाया गया और बस को मरमत के लिए क्रेन की सहायता से जुलाना वरक्शॉप में जुलाना से जीद के लिए सुबह साथ दस पे चली थी और किनाना और ब्राड़ खेड़ा के बीच में गाड़ी का स्टेरिंग फैल होने के खान यात्र सभवा है और इस साथ से मैं सुचना ये मिली है कि किसी भी तरह की कोई जनानी नहीं भी वह एक खबर कुरक्शेतर से है जहां थाने सर के विधायक सुभाश चुगा ने जिले के एक मात्र सरकारी अस्पताल का ओचक निरिक्शन किया और पूरे अस्पताल में सुविधाओ का जाज़ा लिया इस दोरान ने अस्पताल में कई खामिया नजर आई उन्होंने तुरंत दूर करने के आदेश दिये उन्होंना कहा कि लापरवाही बरतने वाले अधिकारियों पर सख्त कारवाई भी होगी कि अधिक्शन को पूछा आपके सावन को जो कि मैंट्री करते हैं सब्सक्राइब करते हैं पानी की बस्ताइब करते हैं चोटी चोटी इश्यू है जो पूरी कहीं आपके अप्रतर का महतुर से जाएब कि निए बात्रूम और पानी की समस्षे अधिकी वाटर का लगा हुए है तो उसके लिए मिननको दूब्स करते हैं कई पर लोगों को लोगों जाती कि यह पानी पेड़ी प्रसा गांब है इस पर कहां से मुझे बता रहे हैं मेरा गाओ मेरा देश में फिलाल की लितरा ही मुझे दीजिए इजाज़त नमस्कार सब्चाज माया